क्या आप AVN के पेशेंट हैं और आप एलोपैथिक Blood Thinners ले रहे हैं, मतलब खून को पतला करने की दवाई ले रहे हैं, और यदि आप ले रहे हैं तो ये वीडियो केवल आपके लिए है, पूरा जरूर देखिए। बहुत ही ज्यादा इंफॉर्मेटिव वीडियो होने वाला है, क्योंकि कहीं ना कहीं कोई भी पेशेंट जो AVN से जूझ रहा हो, फर्स्ट स्टेज से लेकर के लास्ट स्टेज तक का उसको AVN क्यों ना हो, वो एलोपैथिक ट्रीटमेंट कभी ना कभी लेता ही है। और उस एलोपैथिक ट्रीटमेंट में आपके पेन किलर और विटामिन डी के साथ में कहीं ना कहीं डॉक्टर्स Blood Thinners भी देते ही हैं। तो ये blood thinner क्या सच में AVN को ठीक कर सकता है, इसके पीछे पूरा वीडियो होने वाला है, पूरा डिटेल में आपको बताऊंगा, तो आप वीडियो जरूर देखिए लास्ट तक। यदि अच्छा लगता है तो लास्ट में आप लाइक कर सकते हैं। इसी के साथ इंस्टाग्राम फेसबुक पर फॉलो करना ना भूलें। यदि आपको फ्री कंसल्टेशन चाहिए तो आप डेली लाइव क्लिनिक होता है मेरा साढ़े आठ बजे, आठ बज के तीस मिनट पर रात को होता है, तो आप वहां आकर के आपके क्वेश्चन पूछ सकते हैं। साथ में प्रॉपर और पैड ट्रीटमेंट यदि आपको चाहिए तो आपकी सारी रिपोर्ट्स पीडीएफ फॉर्मेट में मुझे व्हाट्सएप जरूर कीजिएगा। साथ में दोस्तों अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लीजिए, पड़ोस की बेल आइकन को दबा के ऑल जरूर सिलेक्ट कीजिएगा। आइए सबसे पहले टॉपिक पर आते हैं कि जो blood thinner होते हैं वो एक्चुअल में काम क्या करते हैं, फिर आपको मैं AVN पे इसका वर्क बताऊंगा। Blood thinner जैसे नाम से ही आपको पता लग रहा होगा, खून को पतला करने वाले Blood Thinners होते हैं, खून को ये पतला कर देते हैं। अब ये वर्क कैसे करते हैं इस पर हम लोग यदि बात करें तो इसके सबसे पहले यदि आपने टाइप समझ लिए तो इसका वर्क भी आपको समझ में आ जाएगा। इसके मेनली दो टाइप्स होते हैं, पहला होता है एंटीकोगुलेंट और दूसरा होता है एंटी प्लेटलेट्स। एंटीकोगुलेंट और एंटी प्लेटलेट्स ये दोनों ही Blood Thinners हैं जो आपके खून को पतला करते हैं। अब ये एक लाइफ सेविंग ड्रग है, मतलब ये जान बचाने वाली औषधि है और ये तब यूज होती है जब आपकी बॉडी में क्लॉट्स बन रहे हो, है ना, मतलब खून के थक्के बन रहे हो। जैसे कोविड है, कोविड में जो है निमोनिया हो रहा था और निमोनिया में बहुत सारे ब्लड के क्लॉट्स बन रहे थे। और क्लॉट्स कैसे, जैसे आपने मान लीजिए दूध है, दूध में आप नींबू यदि निचोड़ दे तो कैसा दूध अलग हो जाता है और प्रोटीन अलग हो जाता है और पानी अलग हो जाता है। वैसे जो क्लॉट्स होते हैं वो क्लॉट्स ब्लड में बनने लगते हैं। इसी क्लॉट्स को बचाने के लिए और आप बोल सकते हैं पिघालने के लिए, मतलब उसको डिसॉल्व करने के लिए और फ्यूचर में ऐसे क्लॉट्स ना बने उसके लिए यूज होते हैं Blood Thinners, चाहे वो फॉर्म ऑफ एंटीकोगुलेंट हो या फिर एंटी प्लेटलेट्स हो, मतलब प्लेटलेट्स को कम करने वाले, पतले करने वाले, या फिर क्लॉट्स से प्रिवेंट करने वाले और क्लॉट्स को पिघलाने वाले। किसी भी फॉर्म में आप जो है Blood thinner यदि डॉक्टर की गाइडेंस में ले रहे हैं तो आपकी इमरजेंसी कंडीशन के लिए ये एक वरदान साबित हो सकता है और लाइफ सेविंग ड्रग हो सकती है। बट यदि AVN के केस की मैं बात करूं तो AVN में होता क्या है मोस्टली कि वहाँ जो हमारी फीमर के हेड की यदि हम बात करें, हिप जॉइंट पर AVN की बात करें, तो AVN में ब्लड की सप्लाई नहीं हो पा रही है, इसलिए वहां पर नेक्रोसिस हो गया, आप सभी को पता होगा। अब ब्लड की सप्लाई जो है वो क्यों नहीं हो पा रही है, क्योंकि ब्लड की जो वेसल है, मैं आपको बताता हूं। जैसे मान लीजिए ये फीमर का हेड है मेरी, ये फीमर का हेड है और ये उसकी ब्लड सप्लाई है, सपोज कीजिए आप, ठीक है। अब इस ब्लड सप्लाई इस पाइप में जो है अंदर फैट जम गया है, जिससे इसकी जो पाइपलाइन है, इसकी जो अंदर का जो सरफेस है, जहां से जितना अमाउंट में खून जाना था वो नहीं जा पा रहा है, क्योंकि अंदर जो है वो फैट की एक लेयर बन गई है, इस कारण से ये नेरो हो गई है अंदर से, है ना। अब जो है यहां से ब्लड जितने अमाउंट में जाना था उतना जो अमाउंट में नहीं जा रहा, इसलिए फीमर का ये जो गोलाई, ये जो हेड है, ये सड़ रहा है। अब Blood thinner क्या होता है कि ब्लड को पतला कर देते हैं, है ना। ब्लड पतला हो गया तो ज्यादा अमाउंट में इस छोटे से नेरो से पार्ट से वो जाने लग जाएगा, ठीक है। तो Blood thinner इसीलिए AVN में डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं। बट अगेन आपको बताना चाहूंगा कि ये कोई क्यूरेटिव नहीं है। आप खुद ही समझिए, जैसे जो ब्लड सप्लाई यहां से नहीं हो रही थी, हमने खून को पतला किया है, न कि इसके फैट को डिसॉल्व किया है, है ना। मतलब फैट तो वहीं के वहीं है, खून पतला होते जा रहा है, खून पतले से जाते जा रहा है, ठीक है। तो ये क्यूरेटिव नहीं है, टेम्परेरी है और आ, कुछ अमाउंट में फायदा होगा। बट यदि आप हमें बात करूं AVN को ठीक करेगा या नहीं करेगा, तो डायरेक्टली ये कभी ठीक नहीं कर सकता, क्योंकि ये Blood thinner है, ब्लड पे काम करेगा, न कि फीमर के हेड पर, हड्डियों पर काम करेगा। तो जो यहां पर ऑब्स्ट्रक्शन है, फैट का ऑब्स्ट्रक्शन है, किसी भी प्रकार का कोई ऑब्स्ट्रक्शन है, तो उसको जो है वो डिसॉल्व नहीं कर रहा है, उसको नहीं हटा रहा है, रूट कॉज को नहीं हटा रहा है, उस केवल और केवल खून को पतला करके और फीमर के हेड पर पहुंचाया जा रहा है। तो ये एक प्रकार से आप बोल सकते हैं मैनेजमेंट हो रहा है, क्योंकि यदि क्यूरेटिव यदि हम मेडिसिन की बात करें तो क्यूरेटिव मेडिसिन क्या होगी कि फैट को वहां के हटा दे, जो वेसल है, जो ब्लड की आर्टरी या वेन जा रही है, उसको जो है वो नॉर्मलाइज करे, पहले जैसी थी वैसी कर दे, साथ में ब्लड भी पहले जैसा था वैसा ही हो, न कि आर्टिफिशियली आप उसको थीन करो। अब ये जो है आपको समझ में आया होगा कि क्यूरेटिव नहीं है, मैनेजमेंट हो सकता है, आपको फायदा जरूर होगा, मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूं फायदा नहीं होगा। आप किसी भी चिकित्सक से Blood thinner ले रहे हैं तो निश्चित रूप से आपको फायदा जरूर होगा, पर यह बात जरूर ध्यान रखें कि इससे AVN ठीक नहीं हो सकता है, क्योंकि AVN में केवल ब्लड की सप्लाई ही बढ़ाना मेन काम नहीं है, Avn में मेन बात है कि रूट कॉज को ठीक किया जाए, रूट कॉज को जड़ से ठीक किया जाए। मतलब जो जड़ से ठीक करेगा वो क्या करेगा कि फैट को वहां पर जो आर्टरी में जम गया है, वेसल में जम गया है, उसको हटा देगा और आपकी सारी चीज को नॉर्मलाइज कर देगा। वह ट्रीटमेंट ही लीजिए, चाहे वो किसी भी पैथी का ट्रीटमेंट क्यों ना हो। अब ये तो रही बात कि जी हाँ, Blood thinner से हेल्प होगी, पर क्यूरेटिव होगा या नहीं होगा ये कोई भी डॉक्टर नहीं बता सकता है, क्योंकि रूट कॉज तो वहीं की वहीं रहेगा। यदि ठीक भी हो गया तो हो सकता है कुछ समय बाद फिर से वही चीज होने लग जाए, क्योंकि आप लाइफ लॉन्ग तो जो है Blood thinner ले नहीं सकते। सेकेंड थिंग क्या आती है, इसके साइड इफेक्ट्स। साइड इफेक्ट्स बहुत ज्यादा है। क्या साइड इफेक्ट्स है? ब्लड यदि पतला हो गया तो ब्लड यदि पतला हो गया तो शरीर से हेमरेजेस हो सकते हैं, उल्टी हो सकती है खून की, जो आप फ्रेश होने जाओगे तो मल के साथ में खून आ सकता है, पेशाब में खून आ सकता है, आपको चकत्ते लाल लाल ब्लड के क्लॉट्स देखने को मिल सकते हैं, आपको डिजीनेस हो सकती है, ड्राउजीनेस हो सकती है, और भी कई सारे कॉम्प्लिकेशंस देखने को मिल सकते हैं। तो जी हाँ, ये जान बचाने वाली ड्रग्स तो है, पर इमरजेंसी कंडीशन में Avn पर इसका वर्क तो है, पर ये डायरेक्टली उसको ठीक नहीं करेगी, खून को पतला कर देगी। और कब तक आप खून को पतला लेके घूमते रहोगे? एक बार तो आपको क्यूरेटिव दवा लेना ही पड़ेगी, मैनेजमेंट से कुछ नहीं होगा। I think आपको समझ में आ गया होगा। थैंक यू सो मच पूरा वीडियो देखने के लिए। इंफॉर्मेटिव लगा हो तो लाइक कीजिए, कोई आपकी क्वायरी है आप नीचे कमेंट कर सकते हैं, और Avn के ग्रुप पर फॉलो करना ना भूले। अधिक से अधिक लोगों को जरूर पहुंचा दे, क्योंकि डेली मैं Avn के लिए कुछ न कुछ इंफॉर्मेशन लाते रहता हूं। थैंक यू सो मच पूरा वीडियो देखने के लिए। प्रॉपर ट्रीटमेंट यदि आपको चाहिए मुझे व्हाट्सएप जरूर कीजिए। मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।